Hello guys, welcome to my digital marketing tutorial. मेरा नाम है शुभेंदु गुप्ता, मैं आपको गाइड कर रहा हूँ digital marketing में। आज के इस ट्यूटोरियल में मैं आपको A B testing के बारे में बताने वाला हूं। तो अभी चलते हैं सीधे Facebook business manager account पे और ज्यादा जानते हैं A/B testing के बारे में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि अगली बार अगर कोई मैं वीडियो अपलोड करता हूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं अपने Facebook business manager account पर आ गया हूं और मैं यहाँ दोस्तों क्रिएट बटन पर क्लिक कर रहा हूं और यहाँ से मैं कोई भी ऑब्जेक्टिव चूज कर सकता हूं। जैसे मैं यहाँ से ब्रांड अवेयरनेस चूज कर रहा हूं एंड कंटिन्यू। तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा A B test, test campaigns against each other to understand which strategies give you the best result. Your potential reach will be divided between your test campaigns for more accurate result. तो दोस्तों जब भी आप एड बनाते हैं फेसबुक एड के अंदर तो इसमें कोई गारंटी नहीं है कि कौन सा एड काम करेगा। तो यहाँ पे आपको अपने एड्स को टेस्ट करना पड़ता है पहले और उसके बाद ही आपको कैंपेन रन करना चाहिए। उसमें A/B टेस्ट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है क्योंकि इसमें आप एड्स के अलग अलग वर्जन्स को टेस्ट कर सकते हैं। अभी मैं आगे आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अलग अलग वर्जन क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसा कि मैंने कहा कि जो digital marketing है वो एक टेक्निक तो है, पर उससे भी ज्यादा ये स्ट्रेटेजी है। इसमें आप एक्सपेरिमेंट करते जाते हैं और चीजों को सीखते जाते हैं। तो आइए इसके बारे में ज्यादा जानते हैं। दोस्तों मैं आपसे बोलता हूं, आप सपोज करिए आप मार्केट गए और आपने कहा कि मुझे व्हाइट शर्ट चाहिए और वहां पे कैटलॉग में और भी सारी शर्ट्स रखी थी जिसमें दूसरी शर्ट ब्लैक कलर की थी। तो दोस्तों आप खरीदने तो व्हाइट शर्ट गए थे, पर दोनों शर्ट को अगर आप कंपेयर करेंगे तो हो सकता है कुछ लोग ब्लैक शर्ट को भी खरीद लें। तो इसको आप एक A/B testing बोल सकते हैं, यानी ए जो वर्जन है वो व्हाइट शर्ट के लिए है और बी जो वर्जन है वो ब्लैक शर्ट के लिए है। तो ऐसा कई बार हो सकता है कि लोग दिमाग में कुछ और बात लेके जाएं और उनको कोई और चीज पसंद आ सकती है, इसकी प्रोबेबिलिटी है, इसलिए हम A/B टेस्ट को यूज करते हैं। अभी मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, उससे आप समझ जाएंगे पूरा कि आप A/B टेस्ट को कहां कहां इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों आप अपने फेसबुक एड्स के लिए एड बना रहे हैं, क्रिएटिव को डिजाइन कर रहे हैं, तो आपके सामने यहाँ पे दो एड हैं, दोनों एड एक जैसे हैं पर दोनों की जो हेडलाइन है वो एक एड में इंग्लिश में है और एक एड में हिंदी में है। तो दोस्तों इस चीज से भी बहुत ज्यादा फर्क पड़ सकता है कि हेडलाइंस कैसी हैं या उनका कलर कैसा है। दोस्तों ऐसा भी देखा गया है कि जो फॉन्ट्स हम यूज करते हैं अपने एड्स में उनका भी बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ता है यूजर पे। तो इस तरीके से आप A/B testing कर सकते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूं कि आप क्या क्या चीजें अलग अलग इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मैं वेरिएबल्स की बात करूं, वेरिएबल्स वो चीज होती हैं दोस्तों जो बदलती रहती हैं, और कांस्टेंट, अगर आपने मैथ पढ़ी होगी तो आपको पता ही होगा, कांस्टेंट वो होता है जो बदलता नहीं है। तो आप वेरिएबल्स कौन कौन से यूज कर सकते हैं A/B testing में। अभी तो मैं एड क्रिएटिव की बात कर रहा था, जहां पे हम एड डिजाइन करते हैं, चाहे वो इमेज हो चाहे वो वीडियो हो या जो भी कुछ हो, वो आप यूज कर सकते हैं। उसके अलावा आप वेरिएबल यूज कर सकते हैं ऑडियंस का, आप सेम एड बनाएं और वो अलग अलग ऑडियंस को दिखाएं। आप सेम एड रन करें, एक कैंपेन में आप सेलेक्ट करें दिल्ली के पीपल और सेम कैंपेन में ही आप उसका डुप्लीकेट बना के उसमें यूज करें मुंबई की पीपल, तो हो सकता है उसका जो रिजल्ट आए वो अलग अलग आए। दूसरी चीज है दोस्तों प्लेसमेंट। प्लेसमेंट आप कहाँ करना चाहते हैं, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि एक एड इंस्टाग्राम पे चलाएं और एक एड फेसबुक पे चलाएं, तो वो हो गया प्लेसमेंट्स में वेरिएबल्स। उसके अलावा दोस्तों क्रिएटिव, तो क्रिएटिव के बारे में अभी मैं आपको बता ही रहा था, सबसे ज्यादा हम इसको यूज करते हैं फेसबुक एड्स के अंदर, मैं भी यूज करता हूं इसको, जहां आप बहुत सारी चीजें बदल सकते हैं, इमेज के फॉर्मेट, वीडियो, कैरोसेल एड, बहुत सारी चीजें हैं जिनको आप चेंज कर सकते हैं, font colour, font type, same headline, अलग अलग इमेज, बहुत सारे तरीके हैं जिनसे आप अलग अलग क्रिएटिव बना सकते हैं। उसके बाद है दोस्तों डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन। तो जैसा कि आपको पता है आपको कुछ बजट सेट करना होता है पर डे का, तो आप पर्टिकुलर डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन करें। दोनों जो एड हैं यानी एड ए और एड बी, उनको आप कैसे बजट शेयर करते हैं, seventy five percent, twenty five percent, fifty fifty percent, आप जैसा भी रखना चाहें रख सकते हैं। वैसे मैं जो बजट ऑप्टिमाइजेशन करता हूं एड की डिलीवरी के लिए, उसमें मैं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रखता हूं ताकि मुझे पता चल सके कि कौन से एड की परफॉर्मेंस अच्छी है। उसके बाद है दोस्तों more than one. More than one में ये होता है दोस्तों, जैसे आप वेरिएबल्स बनाते हैं ए बी टेस्ट के लिए, तो अगर आपको मान लीजिए कई सारे एड हैं तो आपको बहुत सारे वेरिएबल्स क्रिएट करने पड़ते हैं, तो जो स्ट्रेटेजी आप बना रहे हैं वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो सकती है। तो आप इसमें मोर देन वन टेस्ट को चूज कर सकते हैं और इसमें जो आपका एड चलेगा उसमें जो कॉस्ट पर रिजल्ट रहेगी वो सेम रहेगी और कॉस्ट पर कन्वर्जन लिफ्ट भी सेम रहेगी। उसके बाद है दोस्तों प्रोडक्ट सेट। तो प्रोडक्ट सेट को आप अलग अलग यूज कर सकते हैं। ये स्पेशली ई कॉमर्स स्टोर वालों के लिए है क्योंकि वो अपने प्रोडक्ट्स के सेट बनाते हैं। जैसे मान लीजिए कोई चेयर बेच रहा है या फिर ऑनलाइन कोई बेड को सेल कर रहा है, तो वो बेड का प्रोडक्ट सेट अलग बनाएगा और चेयर का प्रोडक्ट सेट अलग बनाएगा। तो इतने सारे वेरिएबल्स हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं A B testing में। इसके बाद वो कौन कौन सी टैक्टिक्स हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं अपने क्रिएटिव्स में, यानी जहां आप एड डिजाइन करते हैं। आप हेडलाइन को अलग अलग कर सकते हैं, जैसा मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया, सेम एड है, एक में हेडिंग हिंदी में है, एक में हेडिंग इंग्लिश में है, एक में हेडिंग रेड कलर की हो सकती है, दूसरे में हेडिंग ब्लू कलर की हो सकती है। आप जो चाहें वो यूज कर सकते हैं। बॉडी कॉपी, जब आप एड बनाते हैं तो उस एड के ऊपर कुछ टेक्स्ट लिखते हैं, आप सेम इमेज के साथ जा सकते हैं और बॉडी कॉपी डिफरेंट रख सकते हैं। इमेजेस सिंपल, आप अलग अलग इमेज को यूज कर सकते हैं। अभी जैसे मैंने आपको दिखाया था उसमें ग्रीन कलर का इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर था, आप एक जगह ब्लू कलर का यूज कर सकते हैं, दूसरी जगह येलो कलर का यूज कर सकते हैं। कॉल टू एक्शन बटन बहुत ही सिंपल है, जब आप एड्स बनाते हैं तो आपको चूज करना होता है call to action button, shop now, learn more, sign up, बहुत सारे ऐसे कॉल टू एक्शन बटन है जिनको आप यूज कर सकते हैं। कॉम्बिनेशन ऑफ एबव, ये जो ऊपर चार ऑप्शन है इनके कॉम्बिनेशन भी आप यूज कर सकते हैं। और दोस्तों यकीन मानिए अगर आप ए बी टेस्ट करेंगे तो आपको बहुत सारी बातें पता चलेंगी फेसबुक एड्स के अंदर। तो दोस्तों इतनी सारी बातें थी जो मैंने आपको बताई A B testing के अंदर। और आप जब भी ए बी टेस्ट को रन करें, आप कम से कम सात से दस दिन के लिए इसको रन करें और आप जो बजट एलोकेट करें दोनों सेट को वो बराबर बराबर करें। अगर आपका बजट एक हजार रुपए है तो आप पाँच सौ ए एड के लिए रखें और पाँच सौ रुपए बी एड के लिए रखें, तो आपको पता चलेगा कि जो आप एड बना रहे हैं वो कौन सा एड ज्यादा सक्सेसफुल है। अभी जब मैं आपको कैंपेन डिजाइन करना सिखाऊंगा तो मैं और आपको बता दूंगा कि कैसे आप इस ऑप्शन को यूज कर सकते हैं फेसबुक एड्स में। दोस्तों अगर आप डुप्लीकेट एड बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इन ड्राफ्ट जो है, इसके बगल में ये जो बटन आ रहा है इसमें लिखा है क्विकली डुप्लीकेट डुप्लीकेट। अगर मैं डुप्लीकेट पर क्लिक करूंगा तो ये आपको बता देगा कि number of copies of each campaign, की आप कितनी कॉपी बनाना चाहते हैं। तो आप यहाँ से डुप्लीकेट क्रिएट कर सकते हैं और आप फर्दर उसके अंदर जाके फिर उसमें और ऑप्शन जो कैंपेन लेवल के ऑप्शन होते हैं, ऑडियंस टारगेटिंग है या जियोग्राफिकल टारगेटिंग है, आप उसको चेंज कर सकते हैं। और अगर आप मैट्रिक्स पे आएंगे जहां हमें सारे कैंपेन की इंफॉर्मेशन मिलती है, तो मैं किसी भी कैंपेन को अगर यहाँ से सेलेक्ट करूं संधान ब्रांड अवेयरनेस, तो इसका मैं डायरेक्ट डुप्लीकेट क्रिएट कर सकता हूं। तो इस तरीके से आप डुप्लीकेट कैंपेन क्रिएट कर सकते हैं, आप डुप्लीकेट एड सेट भी क्रिएट कर सकते हैं और आप डुप्लीकेट एड भी क्रिएट कर सकते हैं। और आपको अगर शुरू से बनाना है तो मैंने आपको बता दिया कि आप क्रिएट में जाके अपना ऑब्जेक्टिव सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद कैंपेन लेवल की सेटिंग्स में आपको मिलेगा A/B testing का ऑप्शन। दोस्तों इसी के साथ मैं आज की बात खत्म करता हूँ। I hope बातें आपकी समझ में आई होंगी और आपने जान लिया होगा कि A/B testing क्या होती है और इसको हम कैसे यूज कर सकते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या फिर आप विजिट कर सकते हैं हमारी website W W W dot learn to earn labs dot com slash contact us dot P H P पे। अगर आपको मेरे ट्यूटोरियल अच्छे लगते हैं तो आप इनको अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, मेरे ट्यूटोरियल को लाइक कर दें। जल्दी मिलता हूं आपसे अगले ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए गुड बाय।